विटामिन ई को काफ़ी अच्छा सोर्स माना जाता है आपकी स्किन की प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने के लिए, चाहे फिर वो ऑयल फॉर्म में हो या फिर हम इनटेक कर रहे हो या फिर किसी रेमेडी के साथ आप लोग उसको लगा रहे हो। तो hello, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ विटामिन ई के कैप्सूल्स को, जिसको आप काफ़ी तरीके से यूज़ कर सकते हैं अपनी स्किन के लिए, क्योंकि ये काफ़ी पुराने टाइम से चला हुआ आ रहा है। चाहे आपकी ड्राई स्किन हो या फिर कॉम्बिनेशन स्किन हो या ऑयली स्किन हो, आपकी स्किन में पिगमेंटेशन हो, मेलाज्मा हो, ब्लैक हेड हो, डेड सेल्स हो, कुछ भी हो, डैमेज हो रखी हो, उन सब में बहुत ज़्यादा अच्छा वर्क करता है आपका विटामिन ई। आइए चलिए देखते हैं विटामिन ई आपकी स्किन के लिए कैसे वर्क करता है, आपकी स्किन को कितना अच्छे से आ, आपकी स्किन प्रॉब्लम्स को ट्रीट करता है। मैं यहाँ शेयर करूंगी दो रेमेडी जो कि टोटली आपकी घरों की चीज़ों से बने हुए हैं और वो विटामिन ई कैप्सूल आप उसमें यूज़ करते हैं तो क्या रिजल्ट मिलते हैं उनके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इनको आपको इसको 7 डेज तक कंटिन्यू यूज करना है। Three one day two day में आपको रिजल्ट काफ़ी अच्छे मिलने लगेंगे, लेकिन आपको कोई भी रेमेडी है 7 डे तो तक तो आप उसको यूज करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
तो सबसे पहले मैं यहाँ यूज़ करूँगी विटामिन ई के कैप्सूल्स। इजीली मार्केट में मिल जाएंगे। ईवियन 400 हंड्रेड एम जी के मैं कैप्सूल्स ले रही हूँ। ये काफ़ी स्किन को ब्राइटन अप करते हैं, लाइटन अप करते हैं और ऑयली और ड्राई स्किन दोनों के लिए काफ़ी अच्छा है। यहाँ मैं दो चीज़ें शेयर करूँगी, एक है सीरम, दूसरा है क्रीम, जो कि अगर कंटिन्यू आप लगाते हो तो आपकी स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को ट्रीट करता है और बेसिकली जो ड्राई स्किन वाले हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और काफ़ी इससे बेनिफिट होंगे। तो यहाँ पे क्या है, जो कैप्सूल्स लिए हैं उनका मैं ऑयल निकालूंगी। ऑयल क्या है, विटामिन ई ऑयल मिलता है लेकिन वो थोड़ा महंगा मिलता है और ये थोड़ा सस्ते में पड़ जाता है, अफोर्डेबल में मिल जाता है। टेन या फिफ्टी रुपीज़ को मैं आपको ये पूरा टेन कैप्सूल्स का पाउच मिल जाता है, पैक मिल जाता है। तो आप इसको डेली के लिए पर्पस के से बना सकते हो या फिर आप वीकली इसको लगाओ उस पर्पस से बनाओ। तो यहाँ पे मैंने चार कैप्सूल लिए हैं, चारों का क्या किया है, ऑयल निकाल लिया है। ऑयल काफ़ी अच्छा है, आप इसको ऐसे भी लगा सकते हो, लेकिन हमको अपनी स्किन में और ज़्यादा ग्लोई और ड्यूई बनाना है तो उसके लिए क्या है, हम इसमें और भी चीज़ें यूज़ करेंगे।
इसको सबको अच्छे से निकालने के बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ कुकुम्बर जेल। गुड वाइब्स का कुकुम्बर जेल है। अगर आपके पास जेल नहीं है तो आप यहाँ पे कुकुम्बर का जूस यानी खीरे का जूस आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। खीरे को कद्दूकस करके उसको जूस है। करीबन एक चम्मच के समथिंग आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम यहाँ सीरम बना रहे हैं तो सीरम की कंसिस्टेंसी होती है वो हल्की सी लिक्विड टाइप की होती है, लिक्विड सेमी लिक्विड होता है। तो यहाँ पे मैंने जो लिया है खीरा, जो कि आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा प्लस हाइड्रेट रखेगा। उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ हल्दी, अम्बा हल्दी यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी हल्दी ले सकते हो, अपनी घर वाली हल्दी भी ले सकते हो, जो आपकी स्किन की पिगमेंटेशन को रिड्यूस करेगा। उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ एप्पल साइडर विनेगर। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप वाइट विनेगर भी यूज़ कर सकते हो। एप्पल साइडर विनेगर आपकी क्लॉग्ड पोर्स को अनक्लॉग्ड करता है, आपकी जितनी भी डर्ट है, इम्प्योरिटीज़ है, वो इजीली रिमूव आउट करता है आपके फेस से। तो यहाँ पे क्या है, एप्पल साइडर विनेगर लूँगी मैं हाफ टेबल स्पून, और इसको क्या है अच्छे से मिक्स करना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें कोई भी लम्स ना पड़े, क्योंकि लम्स पड़ सकते क्योंकि मैंने यहाँ पे क्या किया है, कुकुम्बर का जेल लिया है, तो इस वजह से लम्स पड़ सकते हैं। तो आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसको अच्छे से स्टोर करके रखना है किसी भी सीरम की बोतल में, या फिर बोतल सीरम की ना हो, किसी भी बोतल में आप इसको अच्छे से स्टोर करके रख लें। और जब लगाएं तो इसको अपने पूरे फेस पे अच्छे से स्प्रेड कर लें, जिससे क्या है इवन जहाँ जहाँ आपको प्रॉब्लम है वहाँ वहाँ ये अच्छे से फैल जाए और अच्छे से आपको फिंगर से क्या है अच्छे से मसाज देना, जैसे आपकी स्किन में अच्छे से इजीली एब्जॉर्ब हो जाए और ये इजीली एब्जॉर्ब हो जाएगा आपकी स्किन में। सिर्फ 30 से 40 सेकंड लेगा आपकी स्किन में एब्जॉर्ब होने में। इसको आप अपनी नाइट टाइम रूटीन में इंक्लूड करें और आपकी स्किन में जो भी प्रॉब्लम्स होगी वो ट्रीट होगी, चाहे पिगमेंटेशन हो, ब्लेमिशेस हो, एक्ने हो, स्कार हो। और अभी जो सीज़न है वेडिंग सीज़न है, अगर आप ब्राइड हो तभी तो ये यूज़ करना शुरू कर दीजिए और सेवन डे कंटिन्यू आप इस सीरम को लगाइए, आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी सब सॉल्व होगी। आपकी स्किन को मॉइस्चराइज, नरिश प्लस पिगमेंटेशन से रिमूव करेगा। उसके बाद मैं सेकंड स्टेप लूँगी मसाज क्रीम। महंगे महंगे पार्लर पे जाने मसाज क्रीम लेने से बेस्ट है कि घर पे ही करें। तो इसके लिए मैं अगेन कैप्सूल ले रही हूँ, विटामिन ई के कैप्सूल, जो कि मैं दो लूँगी क्वांटिटी में और इसका अगेन ऑयल निकाल लूँगी। उसके बाद लूँगी नींबू। अगर आपको नींबू सूट नहीं करता तो तब भी आप डालिए, क्योंकि एक चीज़ सिंगल लगाने से आपकी स्किन में रिएक्शन कर सकती है, लेकिन जब आप मिक्स करके लगाओगे तब रिएक्शन नहीं करेगी। आप स्किन को लगाइए। सिट्रिक एसिड रहता है जो आपकी विटामिन सी की पूर फुलफिलमेंट करता है। उसके बाद मैं यहाँ हल्दी यूज़ करूँगी, जो कि अगेन पिगमेंटेशन को रिमूव करती है। उसके बाद मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ दही। दही में लैक्टिक एसिड पाया जाता है, जो आपकी स्किन को स्मूथ बनाता है, आपकी स्किन को ब्राइटन अप करता है, मॉइस्चराइज रखता है। इसको अच्छे से हमको क्या है मिक्स कर लेना। मिक्स करने के बाद इसमें क्या है एक फॉर्म बनेगी क्रीम की, अच्छी सी एक जो कंसिस्टेंसी है क्रीम जैसी कंसिस्टेंसी आ जाएगी। आप क्या करें, जो आपका दही हो, दही में पानी ना हो, बिना पानी वाला दही लेना, क्योंकि अगर पानी ज़्यादा होगा तो वो क्रीम की कंसिस्टेंसी कम और जो है लिक्विड की कंसिस्टेंसी ज़्यादा रहेगी। तो आप मेरा देख सकते हो फेस का जो स्ट्रक्चर है, फेस का कलर है वो कैसा है। मैंने कुछ भी अप्लाई नहीं किया, कोई भी फ़िल्टर अप्लाई नहीं किया है। यहाँ पे जस्ट उसको अप्लाई करना है और जितना हो सके इस क्रीम को आप स्टोर करके फ्रिज में रख दीजिए। थ्री टू फोर डेज़ तक आप इसमें इसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे जो है स्टोर करके रख सकते हो और फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो तो सेवन डेज़ तक ईजीली बना के रख लीजिए, इसको अच्छे से स्टोर करके रखिए। आपको करना क्या है, जैसे आप मसाज क्रीम होती है, फेशियल जिस टाइप से कराते हो उसी टाइप से ये मसाज क्रीम करनी है, पूरे फेस पे अप्लाई करना। उसके बाद अपने फेस को अच्छे से मसाज देना है, जिससे कि आपका ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा, आपकी डर्ट और डेड सेल्स होगी वो रिमूव आउट होगी और आपकी स्किन काफ़ी लाइटन अप और ब्राइटन अप होगी। और आप खुद इस चीज़ का रिज़ल्ट देख सकते हैं। आप मेरी स्किन का पहला जो कॉम्प्लेक्शन था वो कितना था और अब कॉम्प्लेक्शन क्या है, सेम मैंने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ इसको अप्लाई किया और अच्छे से मसाज किया है अपने फेस पे। और हाँ, वेडिंग सीज़न स्टार्ट हो चुका है, आप अगर आप ब्राइड हो या किसी की शादी में जाना है तो ये ट्राई ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all, take care, please like share and subscribe my channel.